दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल इन्फो विद Mittal में। आज मैं आपको दोस्तों बताऊंगा कि किसी गाड़ी के जाते हैं तो उसकी प्राइसिंग वगैरह के लिए, डील वगैरह के लिए कैसे बात करते हैं, क्या वो आपको एस्टीमेट देते हैं। जैसे मैं टाटा अल्ट्रोज़ के लिए गया था तो उसमें दोस्तों हमने ली थी Tata Altroz X T petrol version, उसका जो पेट्रोल वेरिएंट है वो हमने लिया वाइट कलर में। पहले क्या होता था, जैसे कोई भी अगर आप वाइट कलर के अलावा कोई और कलर लेते थे तो उसके ऊपर पाँच सात हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लगते थे, मगर अभी सब एक ही रेट पे है टाटा मोटर्स में, जो मेरे को पता है, बाकी गाड़ी का कंपनी का मुझे पता नहीं। ये मैंने सब मोटर्स साहिबाबाद जो एयरफोर्स के पास है लोनी रोड पे, वहाँ से लिए है। तो मैं आपको बताता हूँ, इसमें हमने प्राइसिंग वगैरह देखी दोस्तों। पहले तो हमने उसकी टेस्ट ड्राइव वगैरह ली, उसके बाद हमें गाड़ी सही लगी, एग्जैक्ट भी उन्होंने टेस्ट ड्राइव करवाई, उन्होंने एक्स टी की भी करवाई। उसके बाद हमें उसकी जब हमने टेस्ट ड्राइव के बाद हमें एग्जैक्ट, क्योंकि मेरे को लेनी नहीं थी उसके, ठीक है प्राइस की वजह से नहीं, प्राइस भी थोड़ी हाई थे उसके पचास साठ सत्तर हज़ार रुपये, मगर उसके कुछ एलॉय व्हील्स वगैरह ये थे और जो फीचर्स है मुझे इतना नेसेसरी नहीं लगे, तो मैंने एक्स टी ली। अब जब हमने ली तो उसमें देखिए दोस्तों प्राइसिंग और डीलिंग कैसे होती है, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इसमें इनका ये सारी वेरिएंट्स हैं, इधर सारे वेरिएंट्स हैं, इसके प्राइस वगैरह ये सब इन्होंने इंश्योरेंस वगैरह ये सब कर करा के ये ऑन रोड प्राइस वगैरह लिखते हैं। जैसे इसके लिए इन्होंने मुझे दिया है एक्स टी का मेरा ये रहा सात लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये, नौ साढ़े सात लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ रुपये का ये मेरा एक्स एक्स शोरूम प्राइस है। तो इसमें दोस्तों एक्स शोरूम प्राइस में इसके बाद इन्होंने मेरे को इंश्योरेंस का दिया था, बट मैंने इंश्योरेंस इस वक्त नहीं लिया था, बट इन्होंने उसका ऐड किया था, ठीक है, जस्ट फॉर अ डील का उन्होंने बना लिया था। रजिस्ट्रेशन का भी उन्होंने ऐड किया था, इधर लिखा है इकसठ हज़ार, ठीक है ना। चलिए ये फिर इसके बाद आका आपके ऑन रोड प्राइस आ जाता है इधर आठ लाख तेईस हज़ार रुपये, ठीक है दोस्तों। इधर देखिए इंडिविजुअल और कंपनी है, अगर आप किसी कंपनी से मतलब कंपनी कोई अगर गाड़ी लेती है अपने पर्सनल कंपनी यूज़ के लिए तो आपको ये कंपनी रेट्स लगते हैं। अगर इंडिविजुअल, जैसे मैं एक इंडिविजुअल मैंने गाड़ी ली तो मेरे को ये फिर इंडिविजुअल के रेट्स लगते हैं। ये एच पी होता है और ये टेम्प होता है दोस्तों। टेम्प में आपको टेम्परेरी नंबर अगर आपको देते हैं तो उसके लिए पंद्रह सौ रुपये देने पड़ते हैं आपको एक्स्ट्रा, जो कि सब सेगमेंट्स के लिए एक ही तरह के। और ये एच पी होता है दोस्तों हाइपोथिकेशन चार्जेस, अगर आपने बैंक से लोन लिया है तो आपके आरसी पे लिखा आएगा जो भी बैंक का नाम है उसका, तो ये हाइपोथिकेशन चार्जेस पंद्रह सौ रुपये होते हैं। जब आप ये लोन आप पूरा आपका कवर हो जाएगा, लोन जब आपका फुली पेड हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, तब आपको दोबारा से एक दूसरी आरसी बनवानी पड़ती है। तो ये फ़िलहाल हाइपोथिकेशन के इनके चार्जेस हैं, ये इनका ऑन रोड प्राइस है इंडिविजुअल का, कंपनी का। ये एसेसरीज है, एक्सटेंडेड वारंटी है, गोल्ड एएमसी वगैरह है। ये सब दोस्तों मैं बताऊँ, ये डील में आप ना ही लिखवाएं तो सही है, क्योंकि ये ये सब कर कर के प्राइस बहुत बढ़ा देते हैं। ये सब कुछ आपके लिए कुछ मैंडेटरी नहीं है कि आपको असेंशियल एसेसरीज लेनी ही लेनी है, या बाहर से भी ले सकते हैं। असेंशियल एसेसरीज का नीचे लिखा है कि क्या क्या इसमें इंक्लूड होता है, मड फ्लैप्स हैं, कारपेट्स हैं, ये सब है। दोस्तों ये मैंने नहीं कुछ इंक्लूड करवाया था।
उसके बाद एक्सटेंडेड वारंटी है two plus three years unlimited. दोस्तों वो एक्सटेंडेड वारंटी हम बाद में भी ले सकते हैं, बस ये है कि अगर आप बाद में लेंगे थोड़ा सा चार पाँच सौ रुपये का फ़र्क पड़ता है, क्योंकि शुरू में तो एक साल की वारंटी, दो साल की वारंटी मिलती ही है एक साल की, तो उसके लिए एक साल की जो वारंटी उसके बाद भी हम ले सकते हैं जब एक साल ख़त्म होने पे आ रहा है। गोल्ड एएमसी वगैरह ये सब किलोमीटर्स के हिसाब से डिपेंड करता है, ये हम ऐसा नहीं है आज ही लेना है। शोरूम वाले कहते हैं आपको विद इन नाइन्टी डेज़ में आपको लेना है, नहीं तो उसके बाद आपको प्राइस बड़े मिल जाएंगे। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, आठ हज़ार तीन सौ रुपये, दो सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पे मिल रहे हैं, तब थोड़ा सा तीन चार सौ रुपये बढ़ के मिल जाएगा, बट डिपेंड्स अपॉन कि आपको उसके कब लेना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों ये विद ये सारा सामान एसेसरीज, एक्सटेंडेड वारंटी, ये सब प्राइस ये होता है। तो मैं आपको अपनी डील दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, पहले उन्होंने मुझे ये समझाया, ये इसके बारे में बताया, जो चार्ट मैंने आपको दिखाया, ये आपको हर शोरूम में हर डीलर के पास मिलेगा। उसके बाद उन्होंने मुझे एक ये रफ एस्टिमेट दिया, जिसमें इन्होंने मेरा कार का वेरिएंट लिखा, यूपी नंबर लिखा क्योंकि मेरा यूपी का नंबर है, और कलर लिख दिया वाइट। अब दोस्तों इसमें इन्होंने लिखा है एक्स शोरूम प्राइस सात लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ रुपये, जो इस चार्ट में सात लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ है, ठीक है। फिर इधर देखिए इन्होंने इंश्योरेंस का लिखा thirty thousand nine sixty one, वो भी इधर मेंशन है thirty thousand nine sixty one individual के हेड के नीचे देखिए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों इन्होंने मेरा आरटीओ चार्जेस लगाया sixty one zero one two, hypothecation charges जैसे मैंने आपका पंद्रह सौ, basic kit three three thousand. दोस्तों ये बेसिक किट इन्होंने उस टाइम लगाई थी, इन्होंने जो मेरे को अभी मैं आपको एक और कोटेशन दिखाऊंगा उसमें भी लगाई है, बट मैंने बाद में ये थ्री थाउजेंड नहीं दिए थे, कैंसिल करवा लिए थे, क्योंकि बेसिक किट में ये दे रहे थे मड फ्लैप्स और आपका मैट्स जो कि बहुत ही हल्की क्वालिटी के होते हैं, मुझे जैसे पता लगा था, और आपका टेम्पल हो गया था, ये टेम्पल दे रहे थे और ये परफ्यूम दे रहे थे। तो दोस्तों इस चीज़ का मुझे लगा नहीं कि थ्री थाउजेंड वर्थ है, तो मैंने ये लिया नहीं, ये सब मैं बाहर से परचेज़ करूँ करूँगा। तो ये है मैं हमारा जो उन्होंने ऑन रोड बताया आठ लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ तिहत्तर। तो दोस्तों देखिए ये जो कमिटमेंट फॉर्म है, इसमें ये सब मोटर्स ने, टाटा मोटर्स ने हमारी तरफ से भरा था। इसमें वो सब डिटेल्स लिखते हैं कि कौन सी गाड़ी आपने ली है, कौन सा आपने वेरिएंट लिया है, पेट्रोल डीजल, कौन सा मॉडल लिया है, कौन सा कलर लिया है। ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि वो सब चीज़ें लिखी हो, जिससे बाद में मिसकम्युनिकेशन या कुछ ना हो। ये मैंने वहीं जाके बुक करी थी, इसलिए इन हाउस लिखा है इन्होंने यहाँ पे मोहन नगर सब मोटर्स के, क्योंकि और भी दो तीन जगह इनके डीलरशिप है, तो इन्होंने यहाँ पे मोहन नगर से क्योंकि बुक कराई वो लिखा। सिक्स टू टेन वीक्स मेरा वेटिंग टाइम लिखा था। यहाँ पे हमारे सेल्स एडवाइजर प्रदीप शर्मा जी हैं गाज़ियाबाद में। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इन्होंने एक्स शोरूम प्राइस लिखा है seven lakh twenty eight thousand nine hundred. ये है आपका इंश्योरेंस अमाउंट इन्होंने लिखा है। इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन चार्जेस जो RTO जिसको बोलते हैं, यहाँ पे इन्होंने बेसिक किट का चार्जेस लिखा है, जिसमें मैंने आपको बताया बेसिक किट में टेम्पल, परफ्यूम, मैट और मड फ्लैप्स दे रहे थे, जो मैंने इसमें लिखवा लिया बट मैंने बाद में लेस करवा दिया था, नहीं लिए थे। यहाँ पे हाइपोथिकेशन चार्जेस जैसा मैंने आपको बताया, अगर गाड़ी आपकी लोन पे है तो यहाँ पंद्रह सौ हाइपोथिकेशन चार्जेस रहेंगे। उसके अलावा दोस्तों इसमें
टोटल है।
ये टोटल है आठ लाख पच्चीस हज़ार आठ, इसमें दोस्तों यहाँ पे आठ लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपये ये आपका टोटल आ गया। अगर आपको कोई स्पेशल कमेंट है कि डिलीवरी आपको कौन से डेट पे चाहिए तो ये स्पेशल कमेंट के लिए इन्होंने यहाँ पे बॉक्स भी छोड़ा हुआ है। अभी हमें डील ये फाइनल लगी, हमने ठीक लगी तो हमने उसके बाद दोस्तों ये बुकिंग अमाउंट देकर हमने यहाँ पे इलेवन थाउज़ेंड का बुकिंग अमाउंट देकर गाड़ी बुक करवा ली। वो कह रहे थे आप ट्वेंटी वन फिफ्टी वन कुछ कर दीजिए, बट नहीं दोस्तों, क्योंकि मुझे बुकिंग अमाउंट देना था तो हमने ग्यारह हज़ार दे दी, जो कि ये बुकिंग अमाउंट हमेशा किसी भी डीलर के आप करिए टोटली रिफंडेबल रहेगा। अगर इनकेस आप गाड़ी कैंसिल करते हैं या किसी वजह से आप गाड़ी नहीं लेना चाहते हैं, कोई भी रीज़न हो सकता है, ठीक है दोस्तों, तो ये आपका रिफंडेबल रहेगा। अब दोस्तों मे, बहुत मेजर चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, कृपया ध्यान से सुनिएगा। ये आरटीओ चार्जेस जो है इकसठ जीरो बारह, इकसठ हज़ार बारह रुपये, इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है। देखिए दोस्तों, इसमें आपका जो रोड टैक्स इंक्लूड होता है, टोटल जो एक्स शोरूम प्राइस होता है उसका आठ परसेंट होता है, eight percent of the total ex showroom price. तो जैसे मेरा यहाँ पे सात लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ था एक्स शोरूम प्राइस, टैक्स आठ परसेंट उसका आठ रोड टैक्स जो हो गया अट्ठावन हज़ार तीन सौ बारह। फास्ट टैग इन्होंने छः सौ रुपये लिया, न्यू रजिस्ट्रेशन फीस इन्होंने छः सौ रुपये चार्ज करी। हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट का दोस्तों साढ़े सात सौ रुपये चार्ज करते हैं ये। और हाइपोथिकेशन चार्ज जैसे मैंने आपको बताया पंद्रह सौ रुपये दोस्तों। तो ये सब टोटल करके मैं sixty one seven sixty two, जिसमें आपका hypothecation charges, H S N number plate, high security number plate जो कि ज़रूरी है, न्यू रजिस्ट्रेशन फीस वगैरह छः सौ, फास्टैग छः सौ, छः सौ में दोस्तों ये आपका फास्टैग भी देंगे, प्लस आपको उसमें डेढ़ सौ रुपये का रिचार्ज भी ये करके देंगे, जो कि इन्होंने मुझे दिया, इनिशियल रिचार्ज जिसको बोलेंगे। और टैक्स जो है आठ परसेंट ही लगता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कैच क्या है, यहाँ पे ठीक है मुझे थोड़ा बहुत पाँच छः सौ रुपये ऊपर नीचे इन्होंने और एक्स्ट्रा कुछ करा है वो मुझे भी नहीं पता, तो देखिए कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। मगर इसमें देखिए अब कैच क्या है मैं आपको बताता हूँ। अब इसमें क्या है दोस्तों, ये यहाँ पे जो ये इंश्योरेंस अमाउंट करते हैं, इंश्योरेंस अमाउंट ये बहुत ज़्यादा बता देते हैं, तो आप इंश्योरेंस बाहर से भी करवा सकते हैं। मैंने बाहर से भी इनको करके बताया कि भैया मेरे को इतने का पड़ रहा है। तो देखिए ये जो डीलर हैं ये बहुत बढ़िया डीलर थे, प्राइस वाइज उन्होंने मुझे बहुत सही प्राइस दिया है, क्योंकि नहीं तो फेसबुक पे मैं देखता हूँ और भी जो बहुत जगह मेरे पास कमेंट्स भी आते हैं कि हमें इंश्योरेंस प्राइस इतना मिल रहा है तो वो क्या करें। दोस्तों कई जगह ये जैसे मुझे तीस हज़ार मिला वहाँ पे ये पैंतालीस बावन हज़ार रुपये पैंतालीस हज़ार रुपये करके इंश्योरेंस चार्जेस लगा देते हैं, उसे पता नहीं कितने क्या क्या इंश्योरेंस ज़बरदस्ती के ऐड कर देते हैं। तो दोस्तों आप ये याद रखिएगा कि जो बेसिक इंश्योरेंस है one plus two one plus two years की ओन डैमेज और तीन साल की आपकी, सॉरी वन प्लस थ्री होता है, आपकी थ्री साल की थर्ड पार्टी जो है वो सब में ही कवर रहेगी। उसके ऊपर आपका क्या इंश्योरेंस आप लेना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड है। जैसे मैंने इसमें इंश्योरेंस कवर लिया है, उसमें ज़ीरो डेप्ट में लिया है, प्लस उसके बाद जो भी अगर मेरा जो रिमोट की है वो ख़राब हो जाए, वो मिसप्लेस हो जाए, तो वो फाइव थाउजेंड का रिप्लेसमेंट वो फ्री रहेगा। और मेरा और भी उसमें चीज़ें हैं, आप डिपेंड कर सकते हैं, देख सकते हैं आपको क्या चीज़ उसमें चाहिए। उसके बाद दोस्तों देखिए इन्होंने मुझे डिस्काउंट भी कुछ दिया था, पाँच चार हज़ार रुपये इंश्योरेंस पे और पाँच हज़ार अपना डीलर डिस्काउंट वगैरह कुछ दिया था। तो मैं आपको ये बता रहा था, इसमें देखिए दोस्तों कैच यहाँ पे कि जो ये आपको आरटीओ रजिस्ट्रेशन अमाउंट बताएंगे ना, यहाँ पे इकसठ हज़ार का, क्योंकि डीलर बहुत बढ़िया थे प्रदीप शर्मा जी, उन्होंने प्राइस मुझे बहुत बढ़िया दी है। कई डीलर यहाँ पे दोस्तों इकसठ हज़ार की जगह पचासी हज़ार, सत्तर हज़ार, कोई आपका नब्बे हज़ार ऐसे कर करके बढ़ा बढ़ा के बताते हैं। दोस्तों वो कहते हैं कि रोड टैक्स है। रोड टैक्स देखिए जो आपका किसी भी स्टेट में चले जाइए, जो आपका एक्स शोरूम प्राइस है उसमें रोड टैक्स इंक्लूड रहता है। ये वो eight sorry ex showroom price का जो एट परसेंट होता है वही रोड टैक्स होता है। अब आप कहेंगे कि फिर ये यहाँ पे क्यों बढ़ा के देखते हैं पचासी हज़ार नब्बे हज़ार, ऑब्वियसली आप कहेंगे। अब आप कहेंगे तो वो लिखते होंगे तभी आप कहेंगे। अब देखिए ये जो करते हैं यहाँ पे, ये क्या करते हैं, ये ज़बरदस्ती के एसेसरीज चार्जेस डाल देते हैं। ये बीस हज़ार पच्चीस हज़ार एसेसरीज़ है, ये आपकी वारंटी है, ए एम सी है, ये आपको लेना ही लेना है। ये सब एसेसरीज चार्जेस जो डालते हैं वो आपको दोस्तों लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो आपको फोर्स करते नहीं है, मैंडेटरी है, तो आप उनको बोलिए ठीक है हम डील कैंसिल कर रहे हैं। दोस्तों आप डील कैंसिल कर दीजिए और उनके टाटा मोटर्स में कंप्लेंट करिए कि ऐसे ऐसे हमें एसेसरीज, क्योंकि कुछ भी वो मैंडेटरी नहीं दे सकते। उनको जो देना है सिर्फ एक एक्स शोरूम के ऊपर आर टी ओ चार्जेस होता है जो वो दे सकते हैं। उस वो फोर्स भी नहीं कर सकते आपको इंश्योरेंस के लिए या किसी भी टाइप के एसेसरीज़ के लिए। हाँ दोस्तों, आपको H S N number plate ज़रूर लगवा के वहीं से कोशिश करिए लग जाए, क्योंकि मेरे को जो गाड़ी मेरे को मिली थी उसके दो दिन बाद में उन्होंने मुझे H S N number plate दे दी थी, क्योंकि मेरा गाज़ियाबाद से दिल्ली वेली जाना वगैरह रहता है तो वहाँ पे नंबर प्लेट चाहिए ही चाहिए। तो इन्होंने मुझे ऐसे H S N number plate sorry पाँच से सात दिन बाद दी थी, बट मेरे को परमानेंट नंबर दे दिया था। मैंने टेम्परेरी नंबर के लिए पे नहीं किया था क्योंकि वो अलाउड भी नहीं आजकल। कई शोरूम्स में अलाउड रहता है कि आप टेम्परेरी नंबर पर गाड़ी निकाल लें, कई उसमें आप परमानेंट नंबर आपको लिख के दे देंगे वो नंबर प्लेट पे, वो उससे आप गाड़ी चला सकते हैं। बट दिल्ली जैसी सिटी में वहाँ पे आपको टेम्परेरी नंबर पे भी अलाउड नहीं है। बट मेरे को, मैं गया था, मुझे पकड़ लिया था पुलिस वालों ने, फिर मैंने बताया दो तीन दिन हुए गाड़ी को, अभी तीन चार दिन में H S N number plate आ जाएगी। तो उन्होंने उन्होंने कहा कि आपको पता है कि बिना उसके अलाउड नहीं है, तो मैंने उन्हें सॉरी बोला, उन्होंने मुझे छोड़ दिया। तो उसके दो चार दिन बाद टाटा मोटर्स डीलर ने, इन्हीं डीलर ने मेरे को H S N number plate मेरे को दी, उसकी फिटिंग भी करके दी। तो दोस्तों ये सब मैंने आपको बताया अपनी कार की डील के बारे में। इसमें सबसे बड़ा कैच पॉइंट आपका आरटीओ का ही होता है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जो भी अपना ध्यान दें ज़्यादा आरटीओ पॉइंट में, आरटीओ के अमाउंट में दें, इंश्योरेंस के अमाउंट में दें, कि ये लोग यहीं पे बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। और इसका ब्रेकअप भी मांग सकते हैं आप, आरटीओ की ब्रेकअप कैसे कैसे, आठ परसेंट से ऊपर आठ वो आरटीओ टैक्स ले ही नहीं सकते। देखिए जैसे मैंने ब्रेकअप, मैंने ये ब्रेकअप मांगा, इन्होंने दिया, कोई आपको मना नहीं करेगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो किसी भी डीलर से या कुछ भी आपको प्राइस में कोई या डील में कोई प्रॉब्लम आ रही हो, अमाउंट में कुछ समझ में ना आ रहा हो, तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर आपको उसमें हेल्प करूँगा, मैं उसको उसमें आपको हेल्प करूँगा। तो दोस्तों फ़िलहाल मैं अपनी इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।